नमस्कार दोस्तों मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चानल इंडियन हेल्थ टिप्स फर यू में दोस्तों रेड वाइन का एक ग्लास हर किसी को पसंद आता है किसी किसी को तो रेड वाइन कुछ ज्यादा ही पसंद आती है लेकिन इसका प्रयोग केवल एक स्वादिष्ट शराब के रूप में ही नहीं किया जाता बल्कि ये हमारे स्वास के लिए भी बहुत अच्छी होती है अगर आप इसे एक सही मात्रा में प्रयोग करें तो इससे आप अपने शरीर में शरकरा के स्थर को भी नियंतरित कर सकती है एक अच्छी नींद पासकते है दाटों की समस्या को भी दूर कर सकते है और रिदय रोग के खत्रों को भी कम कर सकते है लेकिन क्या आपको पता है कि red wine आपके बालों और skin के लिए भी बहुत अच्छी होती है और आज के इस package में हम आपको यही बताएंगे कि red wine आपकी beauty को और निखारने में आपकी कैसी मदद कर सकती है Red wine हमारे शरीर में रग्त के बहाव को सही से बहने में मदद करती है अगर आप इसे तवचा पर लगाते हैं तो ये आपकी तवचा पर मौझूद डेट स्किन को हटाती है और आपकी स्किन को कोमल और सौफ्ट बनाती है आप रेड वाइन पैक बना कर भी अपने फेस पर लगा सकते हैं इसके लिए आपको केवल रेड वाइन, दही, शहद और ग्रीन टी के आवश्चक्ता पड़ेगी इन सभी चीजों को एक कटोरे में अच्छी तरह से मिक्स कर लें और तब तक मिक्स करते रहें जब तक ये सभी चीज़ें आपस में अच्छी तरह से मिलना जाएं अब इस पेस्ट को मेकप ब्रश की मदद से अपने चहरे पर लगाएं और इसे अपने चहरे पर 5-10 मिनट तक रहने दें फिर ठंडे पानी से धोलें इससे आपके स्किन सौफ्ट और ग्लोइंग बनेगी इसके अलावा रेडवाइन की हिल्प से आप अपने मुहासों को भी कम कर सकती हैं ये आपके चहरे पर मौझूद बंध हुए पोर्स को अंदर जाकर खोल देती है और आपकी त्वचा पर मौझूद बैक्टीरिया को भी खत्म करती है इसके लिए आप कॉटन को रेडवाइन में डुबो कर अपने चहरे पर लगाएं और दस मिनट तक इसे ऐसे ही रहने दें फिर उसके बाद गुन-गुने पानी से इसे धोलें बेस्ट रिजल्ट्स के लिए इस प्रक्रिया को रोज सोने से पहले करें क्या आप जानते हैं कि रेडवाइन आपकी स्किन को सूरज की पैरा बैंगनी किरणों से भी बचाती है रेडवाइन में फ्लेवनोइट्स और अमीनो आसिड होता है जो की सूरज की किरणों से बचाने के लिए आपकी तौचा पर एक रक्षा परत बना देता है और इसी के कारण आपकी तौचा सूरज से बची रहती है अगर आप काफी समय से डैंडरोज से परिशान हैं तो चिंता मत करिये क्योंकि आप रेडवाइन की मदद से डैंडरोज की समस्या को दूर कर सकते हैं इसके लिए आप अपने गीले बालों पर रेडवाइन लगाएं और उसे 15 मिनट तक अपने बालों में ऐसे ही रहने दें उसके बाद थंडे पानी से अपने बालों को धो लें इससे आपके बाल सौफ्ट तो बनेंगे ही साथ ही आपकी डैंडरोफ की समस्या भी बहुत जल्दी खत्म हो जाएगी बालों को शाइनी और रेशमी बनाने के लिए भी आप रेडवाइन का इस्तमाल कर सकते हैं आप जब भी अपने बालों को धोएं तो उसके बाद अपने कंडिशनल में कुछ बूंदे रेडवाइन की मिला लें और एक मिश्रन बना कर अपने बालों पर लगा लें और इस मिश्रन को 2-3 मिनिट तक अपने बालों पर ही रहने दें इसके बाद ठंडे पानी से अपने बालों को धो लें आप कुछ ही दिनों में पाएंगी कि आपके बाल पहले से ज्यादा चमकदार हो गए है अगर आपकी स्किन बहुत ड्राइ हो गई है तो आप अपनी स्किन को नरिश करने के लिए रेड वाइन की मदद से भी अपनी त्वचा में नमी बना सकती है ये एक प्राक्रतिक मॉइस्टराइजर है जो आपकी स्किन को बिना किसी नुकसान के मॉइस्टर प्रदान करता है इसके लिए red wine से अपनी त्वचा पर धीरे धीरे मालिश करें या फिर आप चाहें तो रोज थोड़ी सी red wine का सेवन भी कर सकती है ये आपकी skin में नई कोशिकाओं को बनने में मदद करेगी इतना ही नहीं ये आपकी skin को और भी कोमल बनाएगी अगर आप अपनी त्वचा में hydrate और moisture बनाए रखना चाहती है तो इसके लिए आप red wine का प्रयोग कर सकती है इसमें antioxidant का गुण होता है जो त्वचा संबन्धी समस्याओं को कम करता है इसके लिए आप red wine, अंदे और शेहट से एक paste बना लें इसके बाद इस paste को अपनी skin पर लगा लें कुछ देर अपनी skin पर रहने के बाद इसे ठंडे पानी से धोलें अगर आप रोज red wine का सेवन करती है तो ये उम्र बढ़ने के साथ होने वाली त्वचा संबन्धी समस्याओं को भी कम कर सकता है इसके साथ ये आपकी त्वचा पर मौझूद के टारूओं को भी मारती है इतना ही नहीं red wine से आपकी त्वचा एक छोटे बच्चे की त्वचा के समान कोमल बनी रहती है साथ ही ये आपकी त्वचा को जुर्यों से भी बचाती है तो दोस्तों red wine के इतने सारे फायदे जानने के बाद red wine को इस्तमाल करना जल से जल शुरू की दिए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो like, comment and share जरूर करें